Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे ये जो वैकेंसीज निकली हुई है ये ONGC, यहाँ पे जैसे इन्होंने बता रखे ONGC petro addition limited में निकली हुई है। तो आप जैसे यहाँ पे इसके करियर सेक्शन में जाएंगे, यहाँ पे करंट ओपनिंग में जाएंगे, ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है, वहाँ पे आप जाके जाएंगे, वहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ जाएगा न्यू ओपनिंग फॉर अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज के लिए। क्लिक है, अगर आपने यहाँ से अप्लाई करना है, ये आपकी एप्लीकेशन, ये पूरा आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा। Then यहाँ पे इन्होंने दे रखे लास्ट डेट जो दे रखी है 11 अगस्त 2023 12 बजे से पहले पहले आप जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। Then यहाँ पे इन्होंने वही बता रखे कि जो इसकी लास्ट डेट है 11 अगस्त 2023 12 बजे से पहले पहले आप अप्लाई कर सकते हैं। Engagement will be based at location इन्होंने बता रखी है दाहेज रहेगी। एंगेजमेंट इन्होंने बता रखी है कह रहे अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 के अकॉर्डिंग रहेगा। Then यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता रखे हैं ओनली those जो इनके डिसिप्लिन एंड ट्रेड बता रखे कॉलम ए में है, जो इसकी रिक्वेस्टेड क्वालिफिकेशन को अप्लाई करते हैं वही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन लिखे कि जो आपने आईटीआई की होनी चाहिए, किसी भी मतलब एनसीवीटी या फिर जीसीवीटी किसी फुल टाइम या रेगुलर कोर्स किया होना चाहिए आपने, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिखे कि अगर आपने डिस्टेंस लर्निंग एजुकेशन या फिर पार्ट टाइम मोड या फिर कॉरेस्पॉन्डेंस मोड से किया तो उसे कंसिडर नहीं किया जाएगा। आईटीआई लिखा है कि 2020 या फिर उसके बाद की होनी चाहिए, जो इन्होंने असेंशियल क्वालिफिकेशन मांग रखी है उसमें आपके एटलीस्ट जो है जो भी आपके असेंशियल क्वालिफिकेशन रहेगी जो इन्होंने एडवर्टीजमेंट में पोस्ट कर रखी है उसमें आपके एटलीस्ट 60% मार्क्स जरूर होने चाहिए। और कैंडिडेट ने ना कभी वो अंडर अप्रेंटिसशिप किया मतलब कर रहा हो या फिर वो इसके उन्होंने पहले की नहीं होनी चाहिए। और उनके पास यहाँ पे उन्होंने स्पेशली बता के एक्सपीरियंस वगैरह नहीं होनी चाहिए, अगर उनके पास है तो वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे लिखे कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उनकी जो एज है 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 21 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है जो डेट ऑफ बर्थ आपकी है यानी 1 अप्रैल 2002 से लेकर उसका जो जन्म है जो भी कैंडिडेट इसके अप्लाई कर रहा है एक अप्र-, एक अप्रैल 2005 के बीच हुआ होना चाहिए। और कैंडिडेट यहाँ पे इन्होंने जो बता रखी है जो भी उनकी एलिजिबिलिटी के सिर्फ एक ही जो आपका डिसिप्लिन रहेगा उसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर वो एक से ज़्यादा डिसिप्लिन में अप्लाई करते हैं तो उनका जो एप्लीकेशन है उसे कंसीडर, कंसीडर नहीं किया जाएगा, सीधा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर किसी कैंडिडेट ने हायर क्वालिफिकेशन कर रखी है, जैसे आपने डिप्लोमा, बी, बीटेक या फिर एमबीए या फिर एमसीए, तो उसे यहाँ पे लिखे कंसीडर नहीं किया जाएगा। जो यहाँ पे उन्होंने आईटीआई मांगी है आपके रेलिवेंट फील्ड में होना चाहिए, वही आपने जस्ट अप्लाई करना है। एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन, अगर आपका एप्लीकेशन या फिर रजिस्ट्रेशन है वो इनकम्प्लीट है या फिर जो इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट नहीं कर रही है तो वो एलिजिबल नहीं होगा, उसे जो है यहाँ पे रिजेक्टेड कर दिया जाएगा। Then यहाँ पे उन्होंने बता रखे कैंडिडेट को जो है अप्रेंटिसशिप आपके मेरिट के उसमें रहेगी। और जो यहाँ पे उन्होंने बता रखे डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन के साथ आपने कौन कौन से, एक तो आपका डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ रहेगा, 10th का सर्टिफिकेट या फिर आपका बर्थ सर्टिफिकेट जो म्युनिसिपल या फिर ऐसे कोई भी प्रॉपर अथॉरिटी का। इसके अलावा आपका यहाँ पे मार्कशीट रहेगी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, आईटीआई की हुई है तो आपका जो भी असाइन ट्रेड रहेगा उसमें की होनी चाहिए, कॉपी ऑफ लेटेस्ट आपका लेटेस्ट आपका रिज्यूम है उसकी लेटेस्ट कॉपी होनी चाहिए। एंड यहाँ पे लिखे कि जो इसके असेंशियल क्वालिफिकेशन को मीट करते हैं या जो इन्होंने बता रखी है आपको पहले यहाँ पे जाके रजिस्टर करना होगा। ये जैसे इन्होंने बता रखा है apprenticeship India dot O R G पे, then आप वहाँ पे सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो आपके पास एक रजिस्टर्ड नंबर, एक रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो जाएगा, वो आपने संभाल के रखना है। और जो यहाँ पे आप ऑनलाइन मोड से अप्लाई करेंगे यहाँ पे आपको वो रजिस्टर करना होगा। यहाँ पे इन्होंने बता रखी है कौन कौन सा आपका है जैसे फिटर में दे रखी है ट्रेड, आपकी जो सर्टिफिकेट है वो फिटर ट्रेड में क्यों होना चाहिए। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज बारह हैं। देन यहाँ पे इन्होंने बता रखी है, नहीं यहाँ पे सच इन्होंने बता रखी है जो आपका ट्वेल्व मंथ का पीरियड्स रहेगा। वैकेंसीज यहाँ इन्होंने बता रखी है एट है, यहाँ आपका लिंक रहेगा। चेन्नई प्लांट का इन्होंने बता रखा है trade trade certificate on attendant operator chemical plant trade में, यहाँ पे भी आपका वन ईयर का रहेगा सबका। और इसकी जो वैकेंसीज है टोटल सिक्सटीन है, यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल में बता रखे हैं आपने ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए इलेक्ट्रिकल ट्रेड में फाइव आपकी वैकेंसीज रहेगी। इंस्ट्रूमेंट में इन्होंने बता रखे आपके आई जो है इंस्ट्रूमेंट मैकेनिकल केमिकल प्लांट में की होनी चाहिए, फोर वैकेंसीज रहेंगी इसकी। मैकेनिक में बता रखे हैं मेंटेनेंस मैकेनिकल केमिकल प्लांट में रहेगी, ट्रेड में की होनी चाहिए, टोटल टू वैकेंसीज है। मशीन में इन्होंने बता रखा है ट्रेड सर्टिफिकेट आपका मशीन ट्रेड टू वैकेंसीज है। टोटल जो वैकेंसीज है फोर्टी और जो आपकी वैकेंसीज रहेगी लोकेशन यहाँ पे बता रखा है दाहेज में रहेगी। लास्ट डेट जो इन्होंने बता रखी है कि आपकी ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस है। और जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज में जो ट्वेंटी यहाँ पे इन्होंने बता रखी है सीट्स जो है अम्बेथा यहाँ से जो है, या फिर इन्होंने स्पेशली बता रखी है इन विलेज से जो है गुजरात के, तो इनके लिए रिजर्व है। देन यहाँ बता रखे अगर कैंडिडेट ने पहले किया हुआ है तो उन्हें यहाँ से जाके उन्हें अप्लाई फ्रेश अप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ से आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इस पोस्ट में यहाँ पे बता रखे जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करें उनके पास एक वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होना चाहिए। उन्होंने पहले जो अप्रेंटिसशिप पोर्टल है वहाँ पर जाके अपने डिटेल्स वगैरह भरनी है और आपने जो भी इसमें इन्फॉर्मेशन भरनी है करेक्ट भरनी है और आपने एक बार अच्छे से चेक कर लेनी है जब तक आप उसको फाइनल सबमिट करेंगे तो। देन यहाँ पे लिखे कि एंगेजमेंट आपकी क्या रहेगी, जो भी कैंडिडेट सिलेक्शन रहेगी वो इसके लिए मतलब मेडिकली फिट होना चाहिए। इंस्ट्रक्शंस बता रखी है कैंडिडेट ने अपना एक बार अगर उससे सबमिट कर दिए ना ही उसमें कुछ ऑल्टर कर सकते हैं ना रीसबमिट कर सकते किसी भी सर्कमस्टांसेस में। आपने अपने एप्लीकेशन की हार्ड कॉपी नहीं सेंड करनी है, ऑनलाइन मोड से ही भरना है। देन यहाँ पे लिखे कि आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं जैसे अपना सीवी वगैरह करना है तो वो पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए, उसका साइज़ है दो एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सीवी मीन्स है आपका जो रिज्यूम रहेगा वो वाला इन्होंने बता रखा है। कैंडिडेट के पास ईमेल आईडी होनी चाहिए और जो भी आपके स्टार मार्क्स रहेंगे वो मैंडेटरी है। और गुड इंटरनेट कनेक्टिविटी आपने मतलब भरना है तो वहाँ पे एक अच्छे इंटरनेट कनेक्ट ताकि आपके कोई भी बीच में ब्रेकेज वगैरह ना आए। देन यहाँ पे लिखा अगर आपको कोई भी टेक्निकल क्वेरी है तो आप यहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दस से लेकर यहाँ पे लिखा है कि अगर मैंने जो भी इसमें इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं वो अच्छे से रीड कर लिया तो आपने यहाँ टिक कर देना है। देन आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे। आपके पास जो रजिस्ट्रेशन नंबर आया होगा यहाँ पे उन्होंने पहले बता रखा है रजिस्टर्ड का, तो वो आपने यहाँ पे करना होगा, वो आपका पूरा का पूरा यहाँ पे रहेगा जो भी है। देन ये आपने यहाँ से डिटेल्स भरते जाएंगे, आगे आपका होता रहेगा जो भी आपने मतलब डिटेल्स वगैरह बनी है। देन आपको लॉगिन वगैरह करना पड़ेगा। बट जो इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करता है उन्हें पहले अप्रेंटिसशिप इंडिया का जो पोर्टल है वहाँ पे जाके आपको अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे इन्होंने स्पेशली बता रखा है कि आपको पहले अप्रेंटिसशिप इंडिया यहाँ पे जाके रजिस्ट्रेशन नंबर करने पड़ेगा, वहाँ से आपको एक रजिस्टर नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर जो है यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। यहाँ इन्होंने बता रखी है। और कैंडिडेट सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि वो एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपने जो भी अपनी डिटेल्स वगैरह बनी है, जैसे यहाँ पे स्टार फील्ड इन्होंने बता रखी है, ये मैंडेटरी है सारे, ये आपने यहाँ पे भरने ही भरने हैं।
और आपको यहाँ पे स्पेशली बता रखा है कि ईमेल आईडी वगैरह करेक्ट भरनी है। अगर आपने एक बार इसमें जो भी डिटेल्स भर दी है उसे चेंजेस नहीं किया जा सकता, इसलिए आपने अपना जो एप्लीकेशन भरना है वो सही से भरना है। यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।